Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो MySQL और Python का कॉम्बिनेशन है। अब समझिएगा यूं इस बात को कि क्योंकि अगर आप टेबल सीधा Python पे बनाना चाहते हैं, जी हाँ, Python पर ही टेबल आपकी बन जाएगी। और ये कैसे बनेगी, क्या क्या चीजें होंगी उसको देखेंगे। सबसे पहले तो MySQL को ओपन करते हैं क्योंकि इससे हमें ये पता चलेगा कि हमारे पास कौन कौन से database है, हम इसको चेक कर पाएंगे। तो मैं MySQL का वर्कबेंच ओपन करता हूं जिसके के ऊपर हम देख पाएंगे कि कौन कौन से टेबल हमारे पास पहले से हैं, ठीक है, और कौन कौन से डेटाबेसेस हमारे पास पहले से हैं। तो यहां पर डबल क्लिक करके और हम इन हो जाते हैं MySQL के अंदर। अब चूंकि हमको ये पता करना है कि हमारे पास कौन कौन से डेटाबेसेस हैं, तो यहां पर ऊपर शो डेटाबेसेस कमांड देखिए मैंने लिख रखा है पहले से, इसको चलाएंगे तो हमारे पास database की एक लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। अब इसमें आप देख सकते हैं एस वाई एस नाम से एक पहले से database बना होता है, बाकी स्टूडेंट है, शॉपिंग है, शॉप डी है, स्कूल है, पाई स्कूल है, प्रोडक्ट डी है, ऑफिस है, MySQL है, my own database है। जो भी डेटाबेसेस हैं ये सारे डेटाबेसेस इसमें हैं, लेकिन मेरे नाम से यानी सूरज के नाम से कोई database बना नहीं हुआ है। तो ये जो है सूरज के नाम से अगर आपको database बनाना है तो आप Python पे डायरेक्टली बना सकते हैं और उसी के थ्रू टेबल भी बना सकते हैं। फिलहाल तो हम इन्हीं में से कोई database यूज करना चाहते हैं। जैसे सपोज कीजिए कि यहाँ पर शॉप डी नाम से हमें database यूज करना है, ये देख सकते हैं शॉप डी नाम से database पहले से बना हुआ है, तो इसी को हम Python में क्यों ना यूज कर लें और इसी को यूज करके एक टेबल बना लें। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? तो जी हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है। कैसे होगा आइए देखते हैं। यहां पर सबसे पहले Python को ओपन करेंगे, तो ये Python की जो ट्रेडिशनल I D L E है उसी को मैं ओपन कर रहा हूं, इसी पर हम काम करेंगे, ठीक है, क्योंकि इजीली अवेलेबल है सबके लिए और सबको समझ में भी आएगा इस पे। तो यहां पर जाकर के और न्यू फाइल हम ले लेते हैं, ठीक है। अब ये न्यू फाइल हमने लिया, सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे इंपोर्ट लिखना है और हम MySQL के अंदर इंपोर्ट करेंगे। तो ये MySQL dot connector, यहाँ पे क्या लिखेंगे, MySQL dot connector ये लिख दिया और फिर एंटर करके नीचे आ जाएंगे। MySQL dot connector लिख करके एंटर करके नीचे आएंगे। जैसे नीचे आएंगे तो यहां पर एक हमें बना लेना है, किसी भी नाम से आप बना सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहां पर MyDB नाम से बना लेता हूं, किसी भी नाम से चाहे तो आप बना सकते हैं, ठीक है। और चूंकि MySQL ही हम यूज कर रहे हैं तो यहां पर लगाएंगे MySQL, फिर क्या करना है, फिर यहां पर लगाना है डॉट कनेक्टर, डॉट कनेक्टर ये हो गया, फिर लिखिए डॉट कनेक्ट, ये हो गया। इतना हो जाने के बाद अब हमें क्या करना है, अब जब इतना हो जाएगा तो फिर हमें होस्ट देना है। तो आपको याद है ना, जब हमने MySQL open किया था इसको, तो MySQL open करते वक्त हमारा होस्ट का नाम था लोकल होस्ट। जैसे मान लीजिए अगर मैं इसको बंद कर दूं, दोबारा से चालू करूं, देखिए यहां पर अगर मैं इसको बंद करता हूं और फिर इसको चालू करता हूं MySQL workbench को, ठीक है, तो यहां पे ये वर्कबेंच आ रहा है। तो इस पे क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे कि होस्ट का नाम क्या है, होस्ट का नाम है लोकल होस्ट, ठीक है, और यूजर नेम रूट है और पासवर्ड हमारा जो भी होता हो, पासवर्ड तो खैर आपका जो भी होता हो, जो आपके सिस्टम में पासवर्ड पड़ा होगा वही पासवर्ड डालना होगा।
लेकिन यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा, देख रहे हैं। तो यहाँ पर जो होस्ट है हमारा वो क्या है, लोकल होस्ट है, याद रखिएगा। होस्ट हमारा क्या है, लोकल होस्ट है। database फिर देख लेते हैं एक बार, तो हमें कौन सा database बनाना है। जैसे हमको एक कोई database लेना है तो इसमें से हम कोई भी एक database ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं स्कूल वाला database लेने वाला हूं यहाँ पे, तो यहाँ पर स्कूल के नाम से ये जो database है इसी को हम लेंगे, या शॉप डी नाम से जो database है वो भी ले सकते हैं। तो चाहे स्कूल लीजिए चाहे शॉप डी लीजिए, दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। तो चलिए हम आगे बात करते हैं। अब यहाँ पे डॉट कनेक्ट हमने लिख लिया है। अब हमें क्या करना है, ब्रैकेट को ओपन करना है। स्मॉल ब्रैकेट ओपन कर लीजिएगा, एंटर कर दीजिएगा। होस्ट का नाम क्या है हमारे, लोकल होस्ट है, तो डबल टेट कॉमा में यहाँ लिख दीजिएगा लोकल होस्ट। गैपिंग नहीं चलेगी, गैप मत दीजिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे लोकल होस्ट कर दिया। अब यहाँ पे कॉमा लगाइएगा, एंटर कर दीजिएगा। नीचे जैसे ही आइएगा तो यूजर नेम देना है यहाँ पे, तो यूजर is equal to क्या रहेगा, तो यूजर is equal to जो भी आपका यूजर हो, तो हमारा यूजर रूट है, आर डबल ओ टी, मैंने आपको अभी दिखाया, ठीक है। तो हम रूट दे देते हैं और यहाँ पे कॉमा लगा करके क्या करना है, पासवर्ड देना है नीचे। तो जो भी आपका पासवर्ड होता हो वो आप दे दीजिएगा। तो पी ए डबल एस, यहाँ पे पासवर्ड लिखना होगा, P A double S W O R D, password is equal to, तो जो भी पासवर्ड होता हो वो दे दीजिएगा। मेरे केस में यही पासवर्ड है तो मैं यही दे देता हूँ, ठीक है। तो ये पासवर्ड हमने दे दिया और पासवर्ड देने के बाद इसको भी आपको किस में रखना है, डबल एटेड कॉमा में रखना है, फिर कॉमा लगा देना है। अब यहां पर database का नाम आएगा, तो हमारा database किस नाम से है, तो यहां पे database कर दिया हमने, और database is equal to किस नाम से हमारा database, तो हमारा database है स्कूल नाम से, S C H double O L, इसी नाम से हमारा database है। तो अब डबल टेट कॉमा को क्लोज कर दीजिए और क्लोज करके अब तो कुछ देना नहीं है, तो अब इस ब्रैकेट को भी क्लोज कर दीजिए। तो इतना काम हो जाने के बाद, जब इतना हो जाएगा तो फिर एंटर करके नीचे आइएगा और यहां पर माई कर्सर नाम से एक बना लीजिएगा, is equal to का निशान लगाइएगा। और चूंकि मैंने बनाया था माई डीबी के नाम से, आपने जिस नाम से बनाया हो वो चीज यहाँ पे रख सकते हैं। और यहाँ एक फंक्शन है कर्सर, तो ये कर्सर लगा लीजिएगा। इस तरीके से ये लगा लेने के बाद आपको एंटर करके नीचे आना है और अब यहाँ पर टेबल आपको बना लेनी है। तो यहाँ पर my cursor C U R S O R dot, अब यहाँ पर क्या देना है, डॉट देने के बाद अब हम एग्जीक्यूट कराएंगे, E X E C U T E, तो एग्जीक्यूट कर दिया। अब यहाँ पर टेबल बनाइए और एग्जीक्यूट करिए। तो यहाँ पर टेबल बनाने के लिए हम जो कमांड MySQL के अंदर लिखते हैं बिल्कुल वही कमांड आपको यहाँ पर भी लिखना है, क्रिएट टेबल, ये लिख दिया क्रिएट टेबल। और टेबल किस नाम से बनेगी, तो जिस भी नाम से आप टेबल बनाना चाहे बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे स्टूडेंट के नाम से टेबल बना रहा हूं, तो यहाँ पे स्टूडेंट टी कर देता हूं, तो ये स्टूडेंट टी नाम से टेबल का नाम है ये, ठीक है ना। अब यहां पर ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं और यहां पर ब्रैकेट को ओपन करने के बाद यहां पर हमें क्या देना है, नेम देना है, ठीक है, नेम यानी स्टूडेंट का नेम। तो यहाँ पे आप नेम ऑफ स्टूडेंट भी लिख सकते हैं, तो ये लिख देते हैं हम नेम ऑफ अंडरस्कोर स्टूडेंट, ठीक है। तो ये हो गया नेम ऑफ स्टूडेंट। और जैसे ही नेम ऑफ स्टूडेंट होगा तो इसका डेटा टाइप आएगा, तो इसका डेटा टाइप हम रख देते हैं varchar, V A R C H A R। तो varchar हो गया, ब्रैकेट को ओपन किया, इसकी साइज फिफ्टी रख देते हैं, ब्रैकेट को क्लोज करते हैं। और क्लोज करने के बाद क्या करना है, जैसे ही ब्रैकेट को क्लोज करेंगे तो क्लोज करने के बाद कॉमा लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पे कर देते हैं class, C L A double S class, और यहाँ पर इंट डेटा टाइप इसका रख देते हैं और ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो दो ब्रैकेट्स क्लोज होंगे और ये डबल कॉमा भी क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही डबल कॉमा क्लोज होगा तो एक और ब्रैकेट जो रह गया था उसको भी आप क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये सब क्लोज हो जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये पहला ब्रैकेट है। ये पर आप चाहे तो varchar भी दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम आए और यहाँ पर varchar दे दे तो भी ये चलेगा। तो ये अगर varchar आप दे देते हैं और यहाँ पे साइज थर्टी ट्वेंटी कुछ भी रख लेते हैं तो ये varchar वाला तो बंद ही होगा, फिर एक और बंद होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, देख सकते हैं ना कैसे किया है मैंने। लेकिन फिलहाल तो हमें क्या करना है, यहाँ पे इंट ही देना है, तो हमें क्या देना है, इंट देना है, तो इंट यहाँ पे दे दीजिए। जब ये हो जाएगा तो फिर इसको यहाँ से रन करवाना है। पहले तो हम क्लिक करेंगे इस पे, एफ फाइव प्रेस करेंगे और इसको सेव करेंगे। तो यहाँ पे मैं किसी भी नाम से इसे सेव करता हूँ, एंटर करता हूँ। अगर कोई एरर नहीं है तो ये चलना चाहिए। यहाँ पर लास्ट में थोड़ी सी दिक्कत है, इसको थोड़ा ऊपर की तरफ मूव कर लेंगे, ठीक है। अब ये हो गया है, देख सकते हैं किस तरीके से। यहाँ पर हमने इंट ही रखा है, हमने varchar हटा दिया है, varchar नहीं रखा है, ठीक है ना। तो ये टेबल आपकी बन गई। अब इसको सेव कर ही लिया है हमने। अब इसको हम चलाते हैं, एक बार रन कराते हैं। तो यहाँ से रन कराएंगे तो ये रन हो जाएगा। और रन होने के बाद अगर यहाँ पर कोई मैसेज नहीं आया तो इसका मतलब कि आपकी टेबल बन गई। अब आपकी टेबल बनी है कि नहीं बनी है ये कैसे प्रमाणित होगा, ये कैसे पता चलेगा कि टेबल बनी है कि नहीं बनी है? तो हमारे database का नाम क्या है, स्कूल, और हमारे टेबल का नाम है स्टूडेंट टी, ठीक है। तो आइए MySQL पर चेक करते हैं कि स्टूडेंट टी नाम से database बना है कि नहीं बना है। तो हमें किसको यूज करना है, तो यहाँ पे नीचे हम यूज करेंगे। तो यहाँ देखिए ये जो भी यूज किया हमने इसको हटा देते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे, स्कूल नाम का database यूज करेंगे। तो यहाँ पर आते हैं, इसको हटाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं S C H double O L, ठीक है। अब स्कूल नाम से database यूज करना है तो इसको सेलेक्ट करके यहाँ से रन कराएंगे तो ये तो रन हो गया। अब हमें क्या करना है, सेलेक्ट करना है। तो हमारे टेबल का नाम क्या है जरा चेक कीजिए। यहाँ पर python वाले कोड में आप जाके चेक कर सकते हैं कि टेबल का क्या नाम है। तो टेबल का नाम हमने स्टूडेंट टी दिया है। यहाँ पे देखिए ये स्टूडेंट टी आ रहा है ना, तो यही स्टूडेंट टी जो है हमारे टेबल का नाम है और इसी को हमें दे देना है वहां पर, कहां, MySQL पर। तो यहां पर आकर के स्टूडेंट टी आप दे दीजिए और स्टूडेंट टी देने के बाद इसको इस तरीके से सेलेक्ट करके then यहां से चला दीजिए। तो चलाएंगे तो देखिए वही वही चीजें आई हुई हैं जो चीजें हमने दी थी। देखिए यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट और क्लास, क्योंकि यही हमने दिया भी था तो यही आएगा। तो देखिए यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट और क्लास यही आया भी हुआ है। उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आई होगी कि ये कैसे आप python पर MySQL का टेबल बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.